समाधनिय तर्षक्विन पुर्षतम मास महात्मय प्रवचन श्रिंखालामा यहारू सब्मा हार्दिक स्वागत एभुम अभिभादन। है जो हमले अध्या 27 को कथासार बहसतुद करेंगा थेयों जहां विश्वासियात गरेरा संपत्ती कमावन चाहने चंजोर्ष ब्राह्मा लाई इमराज ले 1024 समाध ब्रेवचता मिलावना चित्रकवतला आधे देगा थे आज अध्या 28 को कथास्तार प्रस्तुद गर्देई छूं। आउनु सेरों ये सध्या में क्ये कथा पिशे बहतु रहे छूं। नमी सारने छेत्रामा सुतनामा पौराणिक रिशीहर को सवामा सम्होधन गर्देई सवामा भन्देई होनुँच। जब कंजोस ब्राम्मन ले हजारों पटक सम्हा बांदर को योनिमा जन्मानों पर्णे व्यवस्तागर्णों भन्ने एमराज को आदेश्चुने तेसपसी चित्रकुप्त ले आपना अनुचर हर लाए अराउंदै भने। अनुचर हरों इक कंजोस ब्राम्मन पहले निकई लोबी ठीये। यह लोब काया कारण चोरी गर्णे हन। तेसपसी मात्र नरको यातना देरा पापकटनी को व्यवस्ता मिलाउंदै शुँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँ कासे बहुघ ही दीने वाला। है। दमपद्ति मात्र ठी छीज हो जाना याउटा ला कमायरा और कोले भूगन अफ्शर पाउनी गरचा है। पाप रधर्म ठीष तो हो धीना। qacanillisatachacha. भोग ने उसेले हो उसेले ने भोगनोपल्षा। मात्र फरक धर्मको फल सुखा हुँआ, सुखा भोग गरेने शकेंच पापको फल दुखा हो, नारगी या दुखपो गरे पसी मात्र समाव दाउँच। एसे के लागेने शुर्गरा नरक यहमा शासन नरक हुन्ना आधिको व्यवस्ता गरियेक। जीवनमा एकई पटक मात्र चोरीर विश्वास्कात गर्ने लाइत प्रशासन ने शार धाईना उसलाई समातेर जेल को छणिमा पुर्याउँँछ। जेल को चिशोहावा खाये पसी मात्र और नतिजा भोगेर पसी मात्र छुट्टी पाउँछ बने। पूरा जीवन इस्ता ही गर्णा पिताएगा थिये। तेसेले इनले पहले प्रत योणी में पठाउँणा पर चुट्टी पसी मात्र नरकुंडमा जाने अफ्सर पाउँछ। प्रत योणी भनेको तेस्तो योणी हो जाँ दुख मात्र पाईँछ तर त्यो दुख भोग गहरे बापत उसको पापको अमसबने काटियेको हुँदाई न। इसको अर्था हो त्याको दुख केवल दुख मात्र हो पाप कटा हुनको लागी होई न। पाप कटानी गर्नका लागी कटानी होनको लागी तर नरकुंडमा जानाईए परछ नारकी यह दुख भोग नहीं परछ नरकुंड केवल पापीला दुख दीन मात्र व्यवस्ता गरियेको हुई न। अपितु उसको पाप कटानी गर्नका लागी पनी व्यवस्तावाई का हुई तर जो अत्यांत धेरे पापी हुँँच उसले नरकुंडमा समेथ सीधे जाना पाउँदाईन। त्यां पुग्णका लागी समेथ लाम समभय प्रत्युएनी कु यात्रा गर्नू पर्ने हुँँच। इकन्जूस ब्रामर त्यस्ते पापी हुँँँच उसले इनलाई पईड़ी प्रत्युएनीमा पठाई दिनू बनेगुँँच। एटी बनेरा चित्रगुपत माहराज अन्य कामतिर लागे उनका अनुचर हरुडे उनलाई दरलाई दो चईए प्रत बनायरा फलफुल अन्न पानी क्यई पानी नवयको त्थान मा पठाई दिय। उनले त्हा लागा समभाईस मा प्रत्युएनी धानां गेरा कसाई ले ना पाउने दुख पाननो परियो। अनले त्हाओव को दुख भोग गरे बसी मात्र नारगे या तना प्भोगने अफसर पाये। अश्वता प्रित वेनी को दुख रा नरक कुंड को दुख उस्ताही हो तथा पी यहां अलक बनन भएको छा यहां पनी बिम्ब मा बोलियेको छा तेसले यहां धेरेई पाप गरने को अवर्स्ताही हुन्च भन्ने कुराको द्रिष्टान तोखनेरा बुजनुपरने हुन्च जेवस्ती कंजूस ब्राह्मन लाई प्रित वेनी में रहेरा तेहां को दुख भोग गरी सके पसी नरक कुंड मा लगेरा आली दियो एमराज का दोधरली त्यां भोगनपने दुखपनी भोग गरी सके पसी फल चोरे को प्रतिफल भोग गर्न को लागी कालंजर नाम को परभत को बनमा बादर भायर जन्मा नपगी एद्यवि त्यां परशस्त चिशुपानी जामुन तथा अन्य विविन्न किस्म का फल फुल का बोड थिये जु उसको मुख मा जन्मा दे पित्ता जन्य यह तो घाव निश्किको थियो कि संदाई पाकिरा रगत रप्पी बगी रहां थियो वो आपनो चंचले सबाबलाए काबु मा राखना सक्दाई ना थियो रा फल रो टिपे रा खाना खोच थियो तर मुख मा घाव ले करदा खाना सम्म नसकने अवस्त मा पुगियो यह वम रितले अन्न पानी बिहेन भर लाम समय बनमा भड़की रहां नजी के पानी को प्रसूर कोवा रभ फल फुल को भंधार भए पनी खाना पाये ना यहरेरा मात्र चिता बुजावनू पर्यो कि नकी उसले अगिलो जन्मा मा अरकाग फौल फुल चोरेरा देरेई खाने विचार गरे को थियो अना पसे लोब गरेर धेरे खाना खोजने को अवस्ता जाँ पनी तेस्ते होंचा देरे खाना खोजना खाने न पाये ने बार नसकी ने अवस्ता आउन शक्चा एद्यवि लोब मानवी यह सुबाभो जन्म जाद अधारे खोजन भाइकालिक जन्म अदा ए जसन अगर तेशली अधील, चाल बलिव यह लोल फोब नगरन भन्ने होजना नगर भन्ने रचिवि पनी स्वता भाइस 코로 इन अवस्ता भाहे होना वीले न गरनने वाट राथ अवस्ता इन आ कम शें ऀयो पfristब बल धेर्ल टतित्य पर बुब ना गरनने भूए ना बन सत सरे जावन्छ ल्यक्त गरन करूते तर्य। पर चाइने जाति मात्र गरनोंपर बनने हो। जाति ऑन सति przypadो अश् liquor नी पहसे लिलाख अब्सक्वा कंपे सावन्ट। बांचन को लागी पनि लोबगरन नहीं पर जान यथा त्यस्ता वनाई र गराई फुश्रव आडरमबर बाय केपनि हो रहा है रहा है लोबगरन हो नहीं नहीं, लोबनकरी रहा है रहा है। भन्नाग लागी ता हों चा गर्नाग लागी हों देवस तेस बांदर दे कालंजर परबत को भीच मा अन्नर अप जल्ली बिहीन भायर लाम समय ब्यतित करने परियो एक दिन ऑ गोमदई ते परबत मा रहे को मिर्का तिर्थ मा पुगियो जोन तिर्थ अत्यानत पवित्रय मानि देवता हरूले समय्त मिर्वका को रूप लिये रा तेस तर्थामा स्नानगरना आउनी भाय काले, तेसको नामने मिर्वका तर्था रहे को थियो. इती कुरा सुने पसे शुद हजी शिता रिशेहरुने बने, त्यस्तो पापी बाहादर्ले कुछाई त्यस्तो शुभकर्मा गरेगो थियू र त्यस्तो पवित्र तमंपुग्ने अफसर पायो that you should listen to. अगी बद्री नाराइंडे नाराज जिलाए भन्नुबय को प्रसंगा सुनाउं दै सुधर जिली भने इसको पचाड़ी पनी औरको रहस्या चा अगी कुनाई समभाय मां चित्र कुनलल नामगर का अत्यांत धार्मिक बैश्य थी विष्णु का परम्भक्त थी परम्भक्त भ एक बटक उनली प्रुस्त्तम मैना को उपासना गरे का थी जहां सबय ले एथेश्ट खाना रर लगाउन पाए तेत्तिकाय में कंजुष ब्रामाट पनी तेहां पुगेर चित्र कुन्डल बटकेई पाउने उद्ध्य चली प्रुस्त्तम भगवान को प्रसंगरी मांगने क तेहां को जल प्रसात खाना समयत पाये का थी स्वई पुन्य ले गरदा उनले तेती बड़ी पवित्र तेथमा पुगने अफसर पाये का थी शुने पसे रिशियोर ले तेस्तमादर ले कालंजर परबद जस्तो रमणी या थानमा जर्मना पाउनुक कारणा पनी केई छाग हरी बने राशातिम केका पाया शुताजी कि शुताजी पुकिया और को प्रश्ण पुकिया या पनी वाणा पनी बडरी नाराहीन ले अनुगा प्राश्न का भषच मे पनी भी तेती बहुत्त मने अवित्र दाल मा की くा उन्हेवरलाई जीवित गराई दिये, जब बादर होडे पुनवर जीवन पाए, तेस पचे उन्हेवरू एई परवत्मायर रमायर बश्न लागेगा थे। भगवान राम को क्रिपाले बादर होड़ू जहां होंचन तेहां को बंजंगल पनी तेस्तई होंच, पणी होंच, फल्फूल होंच, यही कारण ले तो कालन जात परवत तेस्तोर मणी यह पने को थिव। उनेई प्रसत्त म् भगवान का स्तूत गरे को पुन्यको प्रभावले त्यास बाधर ले त्यान जनमना पाउने अफ्सर पाएको थियो। तर आपने कर्म संस्कार दे गर्दा तेहां को प्रतिपल भोग न बने पाये को थिये, मात्र हेरे रा चित्त बुजावन परे को थियो, विस्तारे उसको मुख को गाव कुई एर गनावन थाले, दात जरे रा सकी यो, भोग प्यासले शरीर तेतिके गले को थियो, तई बनी चंचलता का गये को थियो, ते चंचलता ले गर्दा एक दिन तिर्था को छेव मार रहे को जामन को रुख मा चड़े रा फ्ल खाना खोजे, तर शकेना रा फाली दियो, एबंप्रितले फ्ल टिव दाई, ठोग नी प्रयास कर दाई, फ्ल दाई गरना थाले, उता जती फ्ल प्रुषत्तम मैना आयो, उसले केई पेनी खाना न पाये काले, यही ने उसको प्रुषत्तम मैना को ब्रता हो न पोगियो, वीज को चार दिन रुख बाट तलाव मा जहर्यो, और को हांगा मा खालना खुद दाई थियो, उसको हाथ खुटा चिबली और ते तलामनी रहे को चार दिन सम्मा उप पानी मा डूवेर बशयो, ताउको माथी देखाऊ थियो, पानी बाट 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 निस्का न खुट तर शक्ताई न थियो, इसो गरदा गरदे चार दिन भीतियो, और पांचाउँ तिन खुट दिन उसको त्याई मिर्तिव आयो, तर उसले प्र शुत्तम भगवान ले पठायका बिमान आयो, इता आपनों दिया दिव्य भयको थियो, ते दिव्याला समतियो, मादर को दिव्य देखाऊँ गरीशके को थि उसले उता सुर्ग बाट बाट बिमान आयो को देखे रहा उचक कपर उसको भाव बुजे रहा बिमान ले आउन विश्नु का दोरले समझाओ दे भने। आधर यह दर्शक बिन एशा द्याग मतामरी कथासर इने हुन। इप्रस्चंग बाता हामे निमन संदेश पाउनों सक्षाओं। पहलो संदेश तकिये बने जसले पनी कर्म समस्कार भोग नहीं पाचा। इस ते संदेश पहले पनी प्राप्त भाय को थियो। यहां एशाले थभ पष्ट अभयो। कंजुष प्रामाड को प्रस्टंगले एई संदेश दिन चा। उनली अरोलाई चलेर बात जुक्यार धेरे खाना खोजी। जसले गर्दा अरक उजन्ममा खानाई नहीं अवस्ता मा पुगी। खानेची नवय। खाना पाऊन हो युठा कुराओ ,क्सिन पहर खानेची भाय के पनी खाना पाऊन। खानीसे अगाड सब्खाऊ हो खाना मा खुगी। यस्तो अवस्तामा प्राप्त हो भनेको ज्याद हीím को दुख लागी। वीश वाय माझ समय रिरुक दोसरो संदेसर कूल सबंसे को विश्वास घास अ मने तो विश्वास सबंसे नगया अप्र snugनमा समय वाष्नपार पर्यत्यूने सबंसे को रिफयाँ हो नहीं बत्याπό पुरियागा थे। तेश्रो संदेश के वने चाइनी वन्दा बड़ी लोबगर्न हुँ दाइन। अन्य था लोबली लाब, लाबली बिलाब को आवास्तामा पुरियाँ अधरिया दर्शक विन इनाई प्रसंगा को साथ है आजाला विदा जान्चू विदा देनुच अस नम याउ